हाँ जी दोस्तों तो अपना सेप्टमबर 2024 में कॉस्ट का एक्जाम आने वाला है जैसे एक्जाम आने वाला होता है बच्चे कहते हैं सर आप हमारी थोड़ी सी हल्प कर दीजी हल्प किस तरह से सर इतना सारा सलेबस है आप बता दो किसमें से कौन-कौन से चैप्टर से टेम् के बाद अरे बता रहा हूं रिलेक्स यार तो हमने बच्चों के लिए बना दिया है जी हर अटेम्ट की तरह A, B, C, N, L, C जिसमें हमने चैप्टर को तीन भाग में बाट दिया है केटेगरी A, केटेगरी B और केटेगरी C तो इस वीडियो का यही एक मुद्दा है कि फटा और 2024 के एक्जाम के लिए ही स्पेसिविक लिए यह वाला एनलिसिस बनाया गया है, कॉस्टिंग सब्जिक का है, केटेगरी A के अंदर कौन-कौन से चैप्टर रहेंगे, आपका स्टेंडर कॉस्टिंग, मार्जिनल कॉस्टिंग, कॉस्टिंग, मेरा ऐसा नुमान है कि एक आपने चैप्टर तो सभी करना ही है, सभी के चैप्टर के हो सकता है, आप चार से पांच कोश्टिंग करके देख लो, अगर समय बचे तो थोड़े और ज्यादा करके देख लानों, उसके बाद आती है, केटेगरी B, मुझे लगता है यह वाले चैप्टर मैक्सिमम 20-30 मार के आसपा स्केरी करने चाहिए, जिसमें आता है लेबर कोस्टिंग, बैच कोस्टिंग, प्रोसेस और एक्टिविटी बेस कोस्टिंग, इन चैप्टर के ऊपर आप एक कैटेगरी वालों से थोड़ा सा कम ध्यान दे सकते हैं, और लास्ट में आता है जी कैटेगरी C, जिसे मुझे लगता है कि बहुत जादा वेटेज ये वाले चैप्टर की नहीं होनी चैए, एक्जाम के अंदर 10 to 20 माक्स, मैक्स to मैक्स कवर करना चाहिए, बचटरी कंट्रोल, जॉब कॉस्टिंग, रिकंसिलेशन ऑफ कॉस्ट और फाइनेशल अकाउंट, जो की जो की आपका पूरा पेपर रहेगा, आपको A, B, C केटेगरी इस तरह से करना है, अच्छा बच्चे करें सर, ये हम नोट करें नहीं, ये आपको हमारे टेलिग्राम चैनल से फाइल मिल जाएगी, और फिर से बता दू, this is purely based on my research and my expectation, ऐसा मत कहना सर, केटेगरी C में आपने 20 अगर आप इसके हिसाब से करके जाएंगे, तो मुझे लगता है, बढ़िया रहेगा, मौज लगेगी, और पेपर हो जाएगा जबर्दस, ठीक है ठी, बाकी all the very best to all of you, मातराने का जैकरा लगा कर जो है, सेचन गानत करेंगे, जैकरा शर्दा ते बोल साचे दरबार की जै वीडियो नों लाइक करते ना, तो कमेंट सेक्शन वे जरूर लिख जाना, पास होँआंगे, पॉजिटिविटी रहनी चाहिए पुत्तर, बाबाई